Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं दिव्या शर्मा। बच्चों को गैस की प्रॉब्लम क्यों होती है, इसके पीछे कौन सा रीज़न है, हमें कैसे पता चले कि बच्चे को ये गैस की ही प्रॉब्लम है? इसके अलावा इसके चार इलाज ऐसे हैं जो बहुत परफेक्ट हैं। इन तीनों प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने से पहले एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि अगर मदर चाहे तो बच्चे को कभी भी गैस की प्रॉब्लम नहीं हो सकती, लेकिन जो ये ट्रीटमेंट बता रही हूँ मैं जीरो से लेकर छः मंथ के बच्चे तक का बता रही हूँ। तो सबसे फर्स्ट क्या है, जब बच्चा दूध पीता है तो बच्चा अगर खींच खींच के दूध पी रहा है, सांस ले रहा है, ऐसे करके बीच बीच में सांस ले रहा है, तो बच्चे के अंदर उतनी ज़्यादा गैस चली जाएगी और बच्चे को गैस की प्रॉब्लम ज़्यादा होगी। इसीलिए हमेशा हल्का सा बच्चे का सिर ऊपर रखें, बाकी बॉडी का पार्ट थोड़ा नीचे रखें, तो ये बच्चा खींच के दूध नहीं पिएगा, चाहे वो मदर फीड ले रहा है या फिर फीडर से दूध पी रहा है। लेकिन अगर खींच के दूध पी रहा है तो उसको गैस की प्रॉब्लम होगी ही। इसलिए सिर उसका थोड़ा सा हल्का सा ऊपर रखें ताकि वो ईजिली दूध पी सके, उसको खींचने की ज़रूरत नहीं पड़े। सेकंड चीज़ जो है, बच्चे के हमेशा ही मालिश करनी चाहिए। जब आप बच्चे की रूटीन में मालिश करेंगी तो हल्की फुल्की अगर गैस बन भी रही है, चाहे बच्चे का डाइजेशन, कुछ बच्चों का डाइजेशन ठीक नहीं होता, इस कारण से भी गैस बनती है। दूध के कारण, दूध वैसे भी गैस बनाता है और छोटा बच्चा तो दूध ही पीता है, तो हो जाता है कभी कभार गैस की प्रॉब्लम। लेकिन अगर आप रोज़ाना बच्चे की मालिश करते हैं पेट की स्पेशली, अगर आपके पास उतना टाइम नहीं है तो पेट की मालिश तो ज़रूर कीजिए दोपहर के टाइम, तो बच्चे को वो प्रॉब्लम होगी ही नहीं जिसे हम गैस की प्रॉब्लम कहते हैं, जिस कारण से बच्चा बहुत रोता है। सेकंड, आपने क्या सॉल्व करना है इसी चीज़ को, आपने बच्चे को एक्सरसाइज भी ज़रूर करवानी है जब आप बच्चे की मालिश कर रहे हैं। और एक्सरसाइज कौन सी है, पवन मुक्तासन। जैसे बड़े पवन मुक्तासन करते हैं तो छोटे बच्चों को कैसे करवाएं, बच्चे की दोनों लेग पकड़ें, घुटनों से फोल्ड करें और पेट के साथ लगा दें, ऐसे बच्चे का पवन मुक्तासन हो गया। इसके अलावा बच्चे को साइकिलिंग कराएं दोनों लेग पकड़कर बच्चे की, जो बच्चा छोटा है। ये तो वो तरीका हो गया कि कभी भी बच्चे को गैस की प्रॉब्लम नहीं होगी, चाहे बच्चा दूध ही पी रहा है। अब बात करते हैं वो तीन क्वेश्चनों को सॉल्व करने की कि कैसे बनती है बच्चों के अंदर गैस। जब बच्चा सीधा होकर लेट कर दूध पीता है तो बच्चा ज़्यादा खींचता है दूध को, और ज़्यादा खींचता है गैस अंदर ज़्यादा चली जाती है। कुछ बच्चों का डाइजेशन ठीक नहीं होता तो गैस की प्रॉब्लम हो जाती है। ये कोई प्रॉब्लम बहुत मेजर नहीं है, बड़ी नहीं है, लेकिन ये प्रॉब्लम तब बढ़ जाती है जब बच्चा बहुत रोता है और ना रात को सोता है ना दूसरों को सोने देता है। इसके अलावा सेकंड जो क्वेश्चन है वो ये है कि हमें कैसे पता चले कि ये गैस की ही प्रॉब्लम है। अगर बच्चा नाभि के साइड से, यानी कि जो नाभि होती है वहाँ आप टच करके देखिए बच्चा बिल्कुल शांत है, रो नहीं रहा। जब आप टच करके देखेंगे बच्चा अचानक से रोने लग जाए तो समझ जाइए ये गैस की प्रॉब्लम है। अगर बच्चा हल्का फुल्का रो भी रहा है तब आपने दबा कर देखा है, वहाँ टच करके देखा है, तो बच्चा जोर से रोने लग जाए तब भी आप मान लीजिए कि ये गैस की ही प्रॉब्लम है।
तो अब जानते हैं वो चार इलाज जो बहुत ही ज़्यादा कारगर हैं। तो सबसे फर्स्ट आपने क्या करना है, एक कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, सिंथेटिक कपड़ा नहीं लेना, कॉटन का ही लेना है और उसे प्रेस से गर्म कर लीजिए। उसके बाद आप अपनी ही किसी सॉफ्ट एरिया पर यानी हैंड पर लगा कर देख लीजिए, स्पेशली हैंड के हथेली पर नहीं, बैक साइड पर लगा के देखिए, क्योंकि हमारी हथेलियों में इतनी चपाती बना बना कर और इतनी कैपेसिटी हो चुकी होती है हथेलियों की कि हमें वो इतना गर्म का एहसास नहीं होता, इसलिए बैक साइड पर लगा के देखें। अगर वो हल आपको नॉर्मल लग रहा है तो बच्चे के पेट पर उस कपड़े से, कॉटन के कपड़े से सिकाई कीजिए। जब वो ठंडा हो जाए आप दोबारा कीजिए, यानी आपने दिन में चार से पाँच बार ऐसे ही दो दो तीन तीन मिनट के लिए बच्चे के पेट पर अगर सिकाई करते हैं तो ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और बच्चा बिल्कुल आराम महसूस करेगा। इसके अलावा आपने हींग का पेस्ट तैयार करना है। हींग का पेस्ट तैयार करने के लिए हींग का पाउडर ले लीजिए। अगर आपके पास हींग का पाउडर नहीं है, मतलब पीसीज में है, तो उसको थोड़ा पीस लीजिए, यानी कि आपने पाउडर फॉर्म में लेकर उसको, उसके बाद इसको पानी में भिगो कर रख दीजिए, क्योंकि अगर हम गर्म पानी में भी उसको करेंगे तब भी उसका इतने अच्छे से पेस्ट नहीं बन पाएगा जितना अच्छे से हमें चाहिए। तो आपने क्या करना है, उसे पानी में एक चम्मच पानी में दो चुटकी हींग को भिगो कर रख देना है तीन से चार मिनट के लिए, इससे वो अच्छे से घुल जाएगी। उसके बाद उस पानी को हल्का सा गर्म कर लीजिए, जो कि हींग का पानी तैयार हुआ है। इस पानी को बच्चे की नाभि के साइडों पे लगा दीजिए तो बच्चे की बहुत आराम से गैस जो है वो पास हो जाएगी, बाहर हो जाएगी। ये दो तरीके ऐसे हैं जो आपने करने हैं। और तीसरा और चौथा तरीका मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, ये आप ही के हाथ में है कि आप हमेशा ही बच्चे का सिर ऊपर करके ही दूध पिलाएं। बच्चे को 20 मिनट अपने शोल्डर पर ज़रूर लगा के रखें, चाहे वो डकार लेता है नहीं लेता, इस चीज़ की आपको प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपने 20 मिनट अपने शोल्डर पर बच्चे को ज़रूर लगा के रखना है, चाहे वो बच्चा सो चुका है आपका। चौथा, आपने बच्चे की मालिश ज़रूर करनी है। ये चारों तरीकों को अगर आप हमेशा फॉलो करते हो, हमेशा ध्यान रखते हो, तो आपके बच्चे को कभी भी नहीं हो सकती ये गैस की प्रॉब्लम। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपके काम की है, तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी नई अपडेट्स मिलती रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.